हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है drktv पर। मैं हूं आपका दोस्त Dr.Kanhaiya, Bikaner Rajasthan से, साइकेट्रिस्ट, मनोचिकित्सक, काउंसलर, सेक्सोलॉजिस्ट और डी एडिक्शन स्पेशलिस्ट। दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों के साथ में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग केस शेयर करने वाला हूं, एक रियल एग्जाम्पल शेयर करने वाला हूं कि कैसे एक 28 साल के व्यक्ति ने बिना दवा के अपने जो पिछले 4 साल का जो Premature ejaculation है, जो शीघ्र पतन की समस्या है, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा निराशा में चला गया था, बहुत ज़्यादा अकेलेपन में चला गया था, सुसाइडल थॉट्स भी आने लग गए और एक बार सुसाइडल अटेम्प्ट भी कर लिया था, उसकी वजह से उसको बहुत ज़्यादा घबराहट होती थी। इस समस्या से वो किस तरह से बाहर निकला बिना दवा के, इस पूरे केस को मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं। अगर आप इस चीज़ को जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, सीक्रेट को समझना चाहते हैं, तो इस पूरे वीडियो को एंड तक देखिए। दोस्तों, उसने जो प्रैक्टिस स्टार्ट की थी वो CBT की प्रैक्टिस की थी और वो किस तरह से हुआ मैं पूरा आप लोगों के साथ में से शेयर करूंगा। दोस्तों, अगर आप लोग हमसे लाइव इंटरेक्ट करना चाहते हैं तो फेसबुक के ऊपर हमने एक नया प्रोग्राम स्टार्ट किया। हर संडे सुबह 10 से 11 के बीच में हम लाइव इंटरेक्शन करते हैं, आप उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। उसके लिए आप हमारा जो फेसबुक पेज है drktv से लाइक करें और उसे फॉलो करें। और अब तक आपने यदि हमारा यूट्यूब चैनल drktv सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए दोस्तों, ये मैं पूरा केस आप लोगों के साथ में मैं डिस्कस करता हूं। ये 28 ईयर के मेल की कहानी है जो शीघ्र पतन की समस्या से पिछले 4 सालों से बहुत ज़्यादा पीड़ित थे और उसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा परेशान होने लग गए थे। दोस्तों, मैं इसको पूरा CBT की वर्कशीट के ऊपर एक्सप्लेन कर रहा हूं। मैंने मेरे कई वीडियोस के अंदर जो CBT के मैंने 11 वीडियोस अपलोड कर रखे हैं, उनके अंदर मैंने CBT की वर्कशीट एक्सप्लेन कर रखी है। उस वर्कशीट के अंदर 5 कॉलम्स हैं। पहला कॉलम ए जिसको बोलते हैं एक्टिवेटिंग इवेंट, दूसरा कॉलम बी जिसको बोलते हैं बिलीफ, तीसरा कॉलम सी कॉन्सिक्वेंस और चौथा कॉलम डी डिस्प्यूट और पांचवा कॉलम ई इफेक्ट। ये जो पांचों कॉलम है मैंने CBT के वीडियोस में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर रखे हैं। आप उन वीडियोस को देख के इन कॉलम्स को अच्छे से अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि कैसे हम अपना केस फिलअप करते हैं। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूं। ये दोस्तों 28 ईयर मेल की कहानी है जो अपने 24 साल की एज में जब उन्होंने फर्स्ट टाइम सेक्स किया, जब फर्स्ट टाइम उनका जो सेक्सुअल कॉन्टैक्ट हुआ तो उस कॉन्टैक्ट के दरमियान वो प्रॉपर सेक्स नहीं कर पाए थे। उनके बीच में जो मेल और फीमेल के बीच में जो सेक्सुअल कॉन्टैक्ट है वो प्रॉपर नहीं हो पाया था। उनका Premature ejaculation हो गया, मतलब शीघ्र पतन हो गया। जैसे ही शीघ्र पतन हुआ, ये उनके लिए एक्टिवेटिंग इवेंट था। जो कॉलम ए है उसके अंदर जो एक्टिवेटिंग इवेंट क्या था, जल्दी स्खलन हो जाना, वीर्य का जल्दी निकल जाना सेक्स के दौरान जो Premature ejaculation हो गया, ये उनके लिए एक्टिवेटिंग इवेंट था। जैसे ही ये एक्टिवेटिंग इवेंट हुआ, इसके बाद उनके दिमाग में जो विचार आने शुरू हुए कि यार आ, मैंने तो, मेरा तो शीघ्र पतन हो गया और इस शीघ्र पतन की वजह से आ, मेरे अंदर कोई शारीरिक कमजोरी है जिसकी वजह से मैं ये कॉन्टैक्ट अच्छे से मेंटेन नहीं कर पाऊंगा और ये प्रॉब्लम कभी ठीक नहीं होएगी, मेरी वाइफ है वो मुझे कभी संतुष्ट नहीं हो पाएगी, मेरे जीने का क्या मतलब है। इस तरह के उनके थॉट्स आने लग गए। जैसे ही यहाँ पर जो एक्टिवेटिंग इवेंट था वो क्या था, प्रॉपर जो सेक्सुअल टाइम है वो मेंटेन ना हो पाना, Premature ejaculation, इससे जुड़ा हुआ थॉट कि मेरे अंदर कोई कमजोरी है, मेरे अंदर कुछ कमी है जिसकी वजह से प्रॉपर सेक्सुअल कॉन्टैक्ट मेंटेन नहीं हो पाए। और ये जो थॉट आया दोस्तों, ये थॉट क्यों आया इसका थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड बता देता हूं कि ये जो लड़का था, इस लड़के का जो बचपन जो बीता, वो बचपन में उसने बहुत सारी ऐसी इंफॉर्मेशन इसके दिमाग में गई थी। जैसे जब भी वो अखबार पढ़ता तो वहाँ पे बहुत सारे ऐसे जो आर्टिकल्स लिखे हुए आते थे जिसमें ये बताया हुआ होता था कि शीघ्र पतन, मस्त जो हस्त मैथुन है, मास्टरबेशन है, और सेक्स की कमजोरी, लिंग का टेढ़ापन, पतलापन, या फिर जो शारीरिक जितनी भी कमजोरियां हैं कि आप शीघ्र पतन जो आप अपनी वाइफ को सेटिस्फाई नहीं कर पाओगे, ये सारी चीज़ें वो बार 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 पढ़ता था। बचपन की गलतियां, ये सब चीज़ें इतनी ज़्यादा उसने पढ़ ली थी, उसके दिमाग में चली गई थी। कभी भी जो गाड़ी के अंदर ट्रैवल करता, रोड के साइड में ऐड लिखे हुए होते थे, अखबार के अंदर ऐड लिखे हुए थे, तो इन सब चीज़ों की वजह से उसे ये डर लगने लग गया कि कल को वो जब सेक्सुअल कॉन्टैक्ट मेंटेन करेगा तो कहीं उसका शीघ्र पतन ना हो जाए, उसको सेक्सुअल प्रॉब्लम ना हो जाए कि उसकी वजह से वो अपनी वाइफ को सेटिस्फाइड ना कर पाए। और जब भी फर्स्ट टाइम उसने जो सेक्सुअल एनकाउंटर हुआ, उस समय जब ये Premature ejaculation हुआ, तो इससे जुड़ा हुआ थॉट आया कि अपने अंदर कोई कमी है, इसकी वजह से ये शारीरिक संबंध अच्छे से नहीं बन पाए। तो इसका जो कॉन्सिक्वेंस हुआ, जो इसका इमोशनल कॉन्सिक्वेंस हुआ, उसको बहुत ज़्यादा घबराहट होने लग गई, बहुत ज़्यादा बेचैनी से होने लग जाती, बहुत ज़्यादा अकेलापन सा फील होने लग जाता, होपलेस, हेल्पलेस, वर्थलेस फील करने लग जाता। मतलब मेरा इस दुनिया में क्या सिग्निफिकेंस है, जब मैं प्रॉपर सेक्सुअल कांटेक्ट नहीं हो पाएगा, मेरी लाइफ नहीं बन पाएगी, तो मेरे जीने का क्या मतलब है। इसी वजह से उसके अंदर सुसाइडल थॉट्स भी आने लग गए। तो इसका जो साइकोलॉजिकल कॉन्सिक्वेंस है, साइकोलॉजिकल कॉन्सिक्वेंस कि जब सब कुछ ठीक है ही नहीं तो मेरे जीने का क्या मतलब है, मैं जी के करूंगा क्या, मेरी वाइफ मुझसे संतुष्ट नहीं होगी, मेरे बच्चे पैदा नहीं होंगे, और मेरी वाइफ मुझसे संतुष्ट नहीं हुई तो वो किसी और के साथ उसका अफेयर हो जाएगा, फिर मेरा पूरा दिमाग खराब रहेगा, तो इन सब चीज़ों से क्या है। इस तरह के जो साइकोलॉजिकल जो कॉन्सिक्वेंसेस जिसकी वजह से वो सुसाइडल जो उसके अंदर थॉट्स आने लगे। और तीसरा जो फिजिकल कॉन्सिक्वेंस है, फिजिकल कॉन्सिक्वेंस क्या है कि इनकी वजह से जब हमारी एंजाइटी बढ़ती है, घबराहट बढ़ती है, तो उस घबराहट की वजह से हमारा ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम और ज़्यादा स्टिमुलेट होता है, सिंपैथेटिक एक्टिविटी बढ़ती है। तो इस सिंपैथेटिक एक्टिविटी के कारण जो उनका जो इरेक्शन जो था वो भी इरेक्शन धीरे धीरे डाउन होने लग गया है, और इरेक्शन डाउन होने लग गया, नींद का प्रॉब्लम रहने लग गया, रात को जब सोते तो प्रॉपर नींद उनको नहीं आती, सांस के अंदर दिक्कत होने लग गई, कहीं पे भी खड़े होते तो उनका दम घुटने लग जाता, सफोकेशन सा होने लग जाता, ऐसा लगता जैसे एनवायरनमेंट के अंदर ऑक्सीजन खत्म हो गई है। और उसके बाद जो इसका बिहेवियरल कॉन्सिक्वेंस, जो फोर्थ नंबर का जो कॉन्सिक्वेंस था, वो कॉन्सिक्वेंस क्या हुआ कि बार बार उनके मन में आता कि मैं ट्रीटमेंट लूँ, डॉक्टर्स के पास जाते, जांचें उनकी सारी नॉर्मल आती, फिर भी उनकी ये प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रही थी। और धीरे धीरे उन्होंने क्या है कि उनकी जो सेक्सुअल डिजायर्स कम हो गई, उन्होंने जो सेक्सुअल कॉन्टैक्ट है उनकी फ्रिक्वेंसी कम कर दी, और जब भी, भी कहीं पे भी लड़कियों को देखते तो डरने लग गए और वहां से भागने लग गए। और इसकी वजह से उनका जो काम है, उनका जो वर्क है वो वर्क बहुत ज़्यादा अफेक्ट होने लग गया, वर्क के ऊपर वो फोकस नहीं कर पाते, वो जो पढ़ाई करना चाह रहे पढ़ाई नहीं कर पा रहे, ऑफिस के काम नहीं कर पा रहे, हर चीज़ से धीरे धीरे वहां से स्केप स्टार्ट हो गया। मतलब अब कहीं पर भी उनको कंफर्टेबल फील नहीं हो रहा था, कहीं पर भी अच्छा फील नहीं हो रहा था, हर जगह से उनके भागने की प्रवृत्ति हो गई। तो इसका जो डिस्प्यूट है दोस्तों, ये तो मैंने आपको बताया ए, बी और सी। इसका जो फोर्थ पार्ट है, फोर्थ है डिस्प्यूट। डिस्प्यूट के अंदर क्या करते हैं कि जो डिसफंक्शनल थॉट है उसकी जगह more realistic and adaptive thought को ऐड करते हैं। यहां पर डिसफंक्शनल थॉट क्यों बोला, क्योंकि इस थॉट की वजह से हमारी जो लाइफ स्टाइल है, जो उस लड़के की जो लाइफ स्टाइल है वो पूरी तरीके से खराब होगी। तो उसने क्या डिस्प्यूट स्टार्ट किया, सबसे पहले तो इस चीज़ का क्या प्रूफ है कि मेरे को कोई फिजिकल प्रॉब्लम है जिसकी वजह से मैं सेक्सुअल कॉन्टैक्ट प्रॉपर मेंटेन नहीं कर पा रहा, तो मेरे अंदर कोई भी फिजिकल प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि मेरे सारे इन्वेस्टिगेशंस नॉर्मल है। तो उसने ये डिस्प्यूट बार बार अपने आप को देना स्टार्ट किया, अपने दिमाग में जो थॉट आता उस थॉट को चैलेंज करना स्टार्ट किया कि मेरे सारे इन्वेस्टिगेशंस नॉर्मल है, मतलब मेरे अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा, उस समय जब मैंने फर्स्ट टाइम जो सेक्सुअल कॉन्टैक्ट मेंटेन किया था उस समय मेरे दिमाग में ऑलरेडी ये चीज़ें बहुत ज़्यादा थी कि मैं अच्छे से सेक्स नहीं कर पाऊंगा, क्यों? क्योंकि बचपन में सुन रखा था, मैंने कुछ टाइम हस्तमैथुन भी कर रखा था, मास्टरबेशन भी कर रखा था, जिसकी वजह से मेरे दिमाग में ये थॉट थे कि मास्टरबेशन से कमजोरी आती है और मेरे कमजोरी है तो मैं सेक्स अच्छे से नहीं कर पाऊंगा। तो ये थॉट्स मेरे दिमाग में थे, ये पैटर्न्स मेरे दिमाग में बने हुए थे। इस पैटर्न्स की मुझे वजह से मुझे बहुत ज़्यादा घबराहट होने लगी और जब भी घबराहट होती है तो उस घबराहट की वजह से भी Premature ejaculation हो जाता है। और जब फर्स्ट टाइम मैंने सेक्सुअल कॉन्टैक्ट मेंटेन किया था उस समय जो सराउंडिंग थी वो सेफ नहीं थी, मतलब एक अनसेफ प्लेस था। मुझे हर वक्त ऐसा डर लग रहा था कि कोई आ तो नहीं जाएगा, कोई हमें पकड़ तो नहीं लेगा। इस तरह के थॉट्स मेरे दिमाग में कंटिन्यूस चल रहे थे और इन्हीं की वजह से मेरा ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम है वो एबनॉर्मली एक्टिवेट हुआ, सिंपैथेटिक एक्टिविटी बढ़ी और उसके कारण Premature ejaculation हुआ। तो ये वाला जो डिस्प्यूट है उन्होंने कंटिन्यूअसली कहना स्टार्ट किया और फिर अपने आप से ये भी बताना शुरू किया कि मेरे जो ये प्रॉब्लम है एक्चुअली में फिजिकल प्रॉब्लम नहीं है, मेरे दिमाग में जो बचपन से जो मैंने ये कंटेंट मेरे दिमाग में गया हुआ है सेक्स रिलेटेड कंटेंट, उसकी वजह से मेरे दिमाग में न्यूरल पैटर्न्स बन गए मेरे सबकॉन्शियस माइंड में, जिसकी वजह से ये सारी प्रॉब्लम्स हो रही है। जैसे ही उन्होंने ये डिस्प्यूट स्टार्ट किया तो धीरे धीरे उन्होंने अपनी जो सेक्सुअल एनकाउंटर्स थे, जो सेक्सुअल कॉन्टैक्ट्स हैं, उन कॉन्टैक्ट्स को मेंटेन करना स्टार्ट किया। जब भी वो सेक्स करने जाते सबसे पहले अपने आप को रिलैक्स करते, उसके लिए वो रिलैक्सेशन एक्सरसाइज यूज करते, आराम से रिलैक्स होकर बैठते, धीरे धीरे लंबा और गहरा सांस लेते, सांस को रोकते और धीरे धीरे सांस को छोड़ते। इसको रेगुलर बेसिस पर प्रैक्टिस करना स्टार्ट किया ताकि वो अपने आप को पूरी तरह से रिलैक्स कर सके। रिलैक्स जब वो रहेंगे तो रिलैक्सेशन में आपको पता है पैरासिम्पैथेटिक एक्टिविटी बढ़ती है, सिंपैथेटिक कम होती है, तो जो इजेकुलेशन है वो मेंटेन रहने लग जाता है। आपका मन शांत होता है, आपकी घबराहट कम होती है, तो आपकी सेक्सुअल पावर बढ़ जाती है। तो उन्होंने इस एक्सरसाइज को यूज करना स्टार्ट किया और जैसे ही एक दो एनकाउंटर उनके अच्छे हुए तो उन्होंने अपने आप को ये बताना शुरू किया कि मेरे फिजिकल प्रॉब्लम नहीं है, ये एक्चुअल में साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है, क्योंकि फिजिकल होती तो हमेशा प्रॉब्लम होती, ये बीच में जब भी मेरी घबराहट कम होती है तब मेरे साथ ये प्रॉब्लम नहीं होती। तो धीरे धीरे उन्होंने अपने आप को इस तरह का डिस्प्यूट करना स्टार्ट किया और अगले छह आठ महीने तक लगातार इस तरह का डिस्प्यूट किया और इस प्रॉब्लम से बाहर आ गए। तो दोस्तों अगर आप भी इस तरह की किसी प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं तो आप CBT की प्रॉपर प्रैक्टिस करें, आप इस चीज से पूरी तरह से बाहर निकल सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा।
और अब तक यदि यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।